नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप OLX use करते हैं और OLX पर आपको जो है कुछ भी पसंद आ जाता है और कोई भी चीज़ आप बाय करने का ट्राई करते हैं, जैसे ये मोबाइल है गलेक्सी ए थर्टी फोर फाइव जी, अगर मैं इसको बाय करने का ट्राई करूँगा और यहाँ पर जा, नीचे जाकर स्क्रॉल करके देखूँगा और चैट का ऑप्शन मुझे मिलता है। जब मैं चैट पर जाता हूँ तो मुझे यहाँ पर एक एरर शो होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरह से, unable to connect. मेरे को भी ये एरर शो हो रहा था, मैंने कैसे इसको सॉल्व किया है मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको भी unable to connect का जो एरर है, वो प्रॉब्लम है आ रही है, तो आपको कैसे इसको सॉल्व करना मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो गाइज आपको करना क्या है, आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर। Then उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको ऐप्स एंड परमिशन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। Then उसके बाद ऐप पर ऐप मैनेजर मिलेगा, ऐप मैनेजर पर क्लिक करिए। Then उसके बाद यहाँ पर OLX जो आपकी एप्लीकेशन है उसको सर्च करिएगा। तो यहाँ पर OLX application जो है उसको सर्च कर लेते हैं। Then मैं आपको बताऊँगा आपको क्या करना है। तो आप चाहे तो स्क्रॉल कर सकते हैं, यहाँ पर OLX India है, इसको सर्च करते हैं और यहाँ पर ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्टोरेज पर क्लिक करिए। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लियर डेटा देखने को मिलेगा, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और ओके कर दीजिए। तो जैसे आप इसका क्लियर डेटा करेंगे आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, फिर आपको ये एरर देखने को नहीं मिलेगा। अगर फिर भी एज it is आपको ये एरर देखने को मिलता है, then उसके बाद आपको सेकंड काम क्या करना है, आपको आना है प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर में आपको OLX India search करना है। OLX India search करने के बाद आपको यहाँ से इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है, अगर आपको इसका अपडेट आया है तो आपको OLX का अपडेट कर लेना है। अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो मे भी हो सकता है टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको एरर आ रहा हो, तो मेक श्योर आप इसको अपडेट ज़रूर कर लें। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी, फिर आपको बाय करने में और चैट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी ऑनर के साथ। तो गाइज़ ये आपको काम कर लेना है। Then अगर फिर भी ये काम करने के बाद आपको प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है, then उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक से दो दिन का वेट करना होगा, क्योंकि ये आ, कई बार सर्वर डाउन होने की वजह से प्रॉब्लम आ जाती है। तो यहाँ पर OLX की तरफ से पीछे से ही ये प्रॉब्लम आ रखी होगी, तो आपकी प्रॉब्लम एक या दो दिन के अंदर सॉल्व कर दी जाएगी, सिर्फ आपको वेट करना होगा गाइज। तो ये कुछ सॉल्यूशंस थे, अगर इनसे आपकी बात बन जाती है तो ठीक है, अगर फिर भी आपको दो तीन एक दो दिन के बाद भी प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.